ओम शांति। Rajyoga Meditation कोर्स में हम परमात्मा को याद कैसे करें, राजयोग का अभ्यास कैसे करें, इन्हीं कुछ बातों पर चर्चा कर रहे हैं कि परमात्मा को याद करने के लिए पहले उसका सत्य परिचय और उससे संबंध, ये दोनों बहुत आवश्यक हैं। और जब एक संबंध हम जोड़ लेते हैं तो जैसा संबंध होता है वैसा ही स्नेह होता है। यदि नज़दीक का संबंध है तो नेचुरली वो स्नेह, प्यार अपने आप ज़्यादा होता। और जितना स्नेह है, जितना प्यार है, उसकी याद अपने आप आती है। तो शिव बाबा को याद करने के लिए हमें कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। कहते हैं ना, जहाँ मोहब्बत है वहाँ मेहनत नहीं। हम समझते हैं राजयोग का अभ्यास बहुत कठिन है। जब हम इसे राजयोग शब्द से सोचते हैं तो मुश्किल लगता है, लेकिन इसे यदि सोचा जाए कि मुझे, मुझ आत्मा को अपने पिता को याद करना है, तो मुझे बहुत सहज भाव से उसकी याद आती है और मैं कर्म करते हुए परमात्मा को याद कर सकती हूँ। याद की ही बात चली है तो जरा विचार करें कि हम अनेक मनुष्यों को, वस्तुओं को, स्थानों को सारा दिन याद करते हैं और हमारी जो याद है वो भी अनेक प्रकार की है। मुख्यतः हम तीन प्रकार से याद करते हैं। एक होता है स्वार्थ वाली याद, जिसमें हमारा कोई ना कोई स्वार्थ निहित होता है। मुझे कोई कार्य कराना है, मुझे किसी चीज़ की आवश्यकता है, कुछ प्राप्ति होनी है, तो मैं याद करती हूँ। स्वार्थ वाली याद जो होती है वो नेचुरली हम करते हैं। और दूसरा है प्राप्ति वाली याद, कि मुझे कोई कार्य है और वो कार्य मैं कहाँ से कराऊँ। समझो मुझे राशनिंग कार्ड बनाना है, नहीं बन रहा है, तो हम याद करते हैं कि कैसे हो सकता है। हमें कोई चीज़ की प्राप्ति करनी है, भक्ति में विशेष रूप से हम प्राप्ति वाली याद भी करते हैं। हम मान्यता मानते हैं कि अच्छा हमारा ये काम हो जाए, मेरी नौकरी लग जाए, मेरा बच्चा पास हो जाए, हमारा मकान बन जाए, तो भगवान हम ये करेंगे। ये सब क्या है? प्राप्ति, कि मुझे ये प्राप्ति होगी तो मैं ये करूँगी। या हम इस प्रकार से भी करते हैं कि हमें ये चीज़ चाहिए तो इतने व्रत करने हैं, इतनी पूजा करनी है, इतने उपवास करने हैं, तो हमें इस चीज़ की प्राप्ति होगी। तो प्राप्ति करने के लिए हम भगवान को याद करते हैं।
और स्वार्थ के लिए तो हम हमेशा ही करते हैं। हम देखते हैं कि आजकल पेरेंट्स भी अपने बच्चों को जब भगवान को याद करना सिखाते हैं, कभी-कभी गलती से कहीं ना कहीं वो स्वार्थ वाली याद भी सिखा देते हैं। नहीं, माँ कभी-कभी कहती है अच्छा एग्ज़ाम है, ज़रा मंदिर में हाथ जोड़ के जाना, तुम इंटरव्यू देने जा रहे हो, गुरुद्वारे में ज़रा दर्शन करके फिर चले जाना। हम क्या सिखा रहे हैं कि तुम्हें ये कार्य है तो भगवान को याद करना। और तीसरा होता है स्नेह वाली याद, प्यार वाली याद। स्वार्थ वाली याद हम करते हैं, प्राप्ति वाली याद आती है और स्नेह वाली याद सताती है। जहाँ हमारा प्यार होता है, जिससे हमारा प्यार है, उसकी याद हमें बार-बार सताती है। उसे हमें कोई स्वार्थ भी नहीं होगा, कुछ पाने की चाहना भी नहीं होती, लेकिन प्यार है, इसलिए हम बार-बार उसे याद करते हैं। तो भगवान को हम कौन सी याद में रखते हैं? यदि अपने अंदर चेक करें, आज तक हमने ईश्वर को किस विधि से कौन सी याद में रखा? शायद गलती से स्वार्थ या प्राप्ति में रखा, या बहुत ही कम होंगे हम में से जो वो प्यार वाली, स्नेह वाली याद, ईश्वर की याद करते हैं। जैसे एक माता अपने बच्चे को याद करती है, कितने स्नेह से याद करती है। स्वार्थ और प्राप्ति की याद में सुख है, कुछ पाने की चाहना है, लेकिन जो स्नेह की याद है उसमें आनंद है। उसमें लेने की इच्छा नहीं है, पाने की चाहना नहीं है, लेकिन उसमें कुछ देने की इच्छा है। देने में आनंद है, सुख है। तो इसी तरह से जब हम यहाँ Brahma Kumaris में शिव बाबा को याद करना सीखते हैं तो हम सिर्फ परमात्मा से पाना ही नहीं चाहते, लेकिन मैं उसकी संतान हूँ, मैं उसे स्नेह से याद करूँ तो नेचुरली मैं राजयोगी बन सकती हूँ। राजयोगी बनना कोई मेरी लाइफस्टाइल में कोई एक्स्ट्रा एडिशन नहीं है, लेकिन ये हमारा ओरिजिनल नेचुरल लाइफस्टाइल है। हमारी मन की जो स्थिति है नेचुरली राजयोगी हो सकती है, जिसमें हम चलते फिरते, कार्य करते हुए, भोजन खाते हुए, कर्म करते हुए भी अपने मन से शिव बाबा को याद कर सकते हैं। वैसे ही जैसे हम अपने लौकिक शरीर के माता-पिता को, संबंधियों को याद रखते हैं, क्योंकि ओरिजिनली तो मैं आत्मा हूँ और मुझ आत्मा का पिता वो शिव बाबा है।
शिव बाबा को याद करने के लिए, meditation करने के लिए हमें एकाग्रता की आवश्यकता है। और इसके साथ साथ जितना जितना हम meditation का अभ्यास करते हैं हमारी एकाग्रता बढ़ती भी जाती है। दोनों ही तरह से हम इसे समझ सकते हैं। जब हम एकाग्रता से बैठ कर के परमात्मा को याद करते हैं तो उसमें हमारा मन और बुद्धि दोनों कम्प्लीटली इन्वॉल्व होते हैं। दोनों को हमें प्रेजेंट में लाना होता। यदि मेरा मन तो बहुत है लेकिन बुद्धि भटक रही है, बुद्धि में बहुत सारे काम हैं, चिंताएं हैं, परेशानियां हैं, कष्ट हैं, क्वेश्चंस हैं, डाउट्स हैं, तो मैं जब meditation में बैठूंगी तो क्या होगा? बहुत सी बार ऐसा हम अनुभव करते हैं, जब हम भगवान को याद करने बैठते हैं तो सारे काम याद आते हैं, सारे पेंडिंग जो भी कुछ बचा हुआ है सब उसी समय याद आता। क्यों? क्योंकि हमारा मन तो है लेकिन बुद्धि भटक रही है। तो मन और बुद्धि दोनों को अवेलेबल करना होता। कभी-कभी हमारी बुद्धि तो परमात्मा की याद में एकाग्र होने को तैयार होती, लेकिन मन रेडी नहीं होता। मन कहीं ना कहीं अटका होता है, किसी बात में उलझा होता है, किसी पास्ट में दुखी होता है, किसी गलती से हीन भावना में होता या परेशान होता, तब भी हम परमात्मा को याद नहीं कर पाते। इसलिए आज तक भी जब भी हमने चाहे धार्मिक या आध्यात्मिक रूप से उस ईश्वर को याद करने की कोशिश की है, तो हमने ये अनुभव किया होगा कि थोड़े समय के बाद लगता है कि अब मन एकाग्र नहीं हो रहा है। अगर हम फिल्म देखते हैं, टीवी सीरियल देखते हैं, दो घंटा तीन घंटा कहाँ चला जाता मालूम नहीं चलता। लेकिन जब हम meditation में बैठते हैं, सत्संग में जाते हैं, ध्यान करते हैं, दस मिनट भी हमें बहुत लगते हैं। कारण? क्योंकि हमारा मन और बुद्धि दोनों को हम एक साथ उपस्थित नहीं कर पाते हैं। तो आइए अभी जानें कि meditation में हम प्रैक्टिकली कैसे बैठे। हमको ये तो समझ में आ गया कि meditation क्या है, कैसे करना है। प्रैक्टिकली बैठने की विधि क्या है। सबसे पहले यदि अपने आप को फिज़िकली हमें कैसे बिठाना है, तो सबसे उचित होता है यदि हमारा शरीर, हमारी हेल्थ हमें अलाउ करती है तो हम ज़मीन पर आसन बिछाकर बैठें।
पालथी लगाकर दोनों पाँव को मोड़कर क्रॉस्ड लेग करके ऐसे सीधे बैठ जाएं, कमर सीधी रखें, गर्दन सीधी रखें। ऐसे बैठना सर्वोत्तम विधि है। यदि हम ऐसे नहीं बैठ सकते, जिसे सहज आसन कहते, यदि हम सहज आसन में नहीं बैठ सकते हैं, कुर्सी पर बैठ सकते हैं, सोफ़ा पर बैठ सकते हैं। यदि हम बहुत बीमार हैं, हम अपने बिस्तर पर लेट करके भी meditation का अभ्यास कर सकते हैं। तो पहली बात, अपने शरीर को आराम से बिठाएं। शरीर कंफर्टेबल होना चाहिए। यदि हम हट से कोई आसन लगा लेते हैं तो हमारा जो मन है, हमारी जो बुद्धि है, वो परमात्मा की ओर एकाग्र होने की बजाय बार बार दिस बॉडी विल पुल, ये शरीर उसे खींचेगा। वो घुटने में जो दर्द है बार बार हमें याद दिलाएगा, तो हम मन को एकाग्र नहीं कर पाएंगे। इसलिए शरीर को आराम से बिठाएं, सीधा बैठें, कोई शांत जगह का चुनाव करें। वो हो सकता है आपका पर्सनल रूम हो या टेरेस हो, छत हो घर की, गैलरी हो, गार्डन हो, कोई भी ऐसा स्थान जो नीट, क्लीन, पीसफुल इस प्रकार का स्थान है, उसका चुनाव करें। और अपने मन में सोच लें, मुझे आधा घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट meditation करना है। अपने मन को बतला दें कि please do not disturb me for fifteen minutes, I am busy talking to myself and talking to my father. पहले से ही बिज़ी का बोर्ड लगा दें ताकि मेरा मन अन्य बातों में न जाए। तो मन को अपना एक प्रोग्राम हम दे दें, मुझे आधा घंटा meditation करना है। अपने मोबाइल फ़ोन से फ्री हो जाएं। यदि घर में और सदस्य हैं तो उनको बता दें कि हमें प्लीज़ डिस्टर्ब ना किया जाए, अनलेस कि बहुत ही कोई इमरजेंसी है। तो इस प्रकार से अपने आप को फ्री करके बैठे। अभी हम बैठ तो गए फिज़िकली, बाह्य रूप से, अब अंदर से क्या करें? अंदर से जब हम meditation का अभ्यास करते हैं तो जैसे हम कुछ दिनों से प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम आपको कुछ ना कुछ थॉट्स देते हैं सजेशंस के रूप में। वो थॉट्स जो हम आपको दे रहे हैं, वो जो हम खुद चिंतन कर रहे हैं, वो ज़ोर से बोलते हैं। तो meditation प्रारंभ करने के लिए सबसे पहला जो संकल्प है वो है अपनी प्रेजेंट स्थिति में अपने आप को यहाँ भ्रकुटी में ले आना। ये पहला स्टेप है meditation का, सोल कॉन्शियसनेस।
अपनी स्मृति को आत्मिक बनाना, अपने आप को देह से अलग करना। meditation में जब हम कोई भी चिंतन करते हैं या हमारा मन जब कुछ भी सोचता है तो मन की जो सोचने की भाषा है वो कोई शब्द नहीं है, वो कोई लैंग्वेज नहीं है। हमारा मन बहुत ही सिंपली कुछ चित्रों में, इमेजेस में सोचता है। जैसे अगर मैं आपको कहती हूँ एप्पल, तो इस समय आपके मन में क्या चित्र है? एक एप्पल का आपके सामने नहीं है, इन आँखों से नहीं देख रहे, लेकिन मन की आँखों से हम उस एप्पल को देख रहे हैं। मैं आपको कहती हूँ आकाश, समुद्र, जो शब्द हम बोल रहे हैं उन शब्दों को हम अपने मन की आँखों से अपने मन में देख रहे हैं और सिर्फ देख ही नहीं रहे, हम फील भी कर रहे हैं। तो उसी तरह से मन की इस शक्ति को हम meditation में यूज़ करते हैं। जब हम कहते हैं मैं एक आत्मा हूँ, तो उस समय अपने मन में यहाँ प्रकृति में एक प्रकाश का, एक ज्योति का, मैं पॉइंट ऑफ लाइट ज्योति स्वरूप हूँ, उसका एक चित्र नेचुरली हमारे सामने आ जाता। और मैं आत्मा कैसी हूँ? शांत स्वरूप हूँ। तो वो शांति की फीलिंग्स मेरे अंदर आने लगती हैं। तो meditation करते वक्त सोचना, विजुअलाइज करना और फील करना, ये तीनों चीज़ें एक साथ चलती हैं। और एक और बात का हम ध्यान रखते जब हम meditation करते हैं कि हमारे जो संकल्प हम क्रिएट कर रहे हैं सभी पॉजिटिव होने चाहिए। ये सोचने की बजाय कि मैं शरीर नहीं हूँ, इसको हम पॉजिटिवली सोचें कि इस शरीर से अलग मैं एक आत्मा हूँ। क्योंकि जब मैं कहती हूँ मैं शरीर नहीं हूँ, तो मेरा मन अपने मन में किसे देखता है? शरीर को, उसे ही विजुअलाइज करती हूँ। और जब मैं कहती हूँ मैं इस शरीर से अलग एक आत्मा हूँ, तो मेरा मन विजुअलाइज करता है कि मैं शरीर से अलग होकर के वो ज्योति में स्थित हो गई हूँ। तो इस बात का हम ध्यान रखेंगे जब भी meditation का अभ्यास करेंगे तो अपने मन को संपूर्ण अधिक से अधिक पॉजिटिव थॉट्स देंगे। जो हम फील करना चाहते हैं वही हमें सोचना है।
क्योंकि Rajyoga Meditation तो अपने मन का राजा बनना होता है ना। जब हम बहुत अशांति की मानसिक स्थिति में हैं, अगर हम meditation का अभ्यास करते हैं तो अशांति में भी मुझे ये सोचना होता कि मैं शांत स्वरूप हूँ। अक्सर हम ये एक प्रकार की मिस्टेक करते हैं, जैसे हम हमें से कोई भी नहीं चाहता कि हम क्रोध करें, किसी को पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी क्रोध आ जाता है। फिर हम अपने आप को कहते हैं नहीं मुझे गुस्सा नहीं करना है। समझो किसी बात पे मुझे गुस्सा आ रहा है किसी व्यक्ति के प्रति, मेरा कोई फैमिली मेम्बर ही है और वो उस समय घर में नहीं है, और मैं अंदर ही अंदर सोच रही हूँ कि नहीं मुझे गुस्सा नहीं करना है, आज मैं बिल्कुल गुस्सा नहीं करूँगी, आज मैं क्रोध नहीं करूँगी, मुझे क्रोध नहीं करना है, क्रोध करना अच्छा नहीं होता। मैं अपने आप को सजेशंस दे रही हूँ। हम करते हैं इस तरह से, और फिर जैसे वो व्यक्ति सामने आता तो क्या होता है, जो सोचा था वो सब भूल जाता है और क्रोध हो जाता है। जानते हैं ये मिस्टेक क्यों होती है? क्योंकि हमने अपने मन को सही रूप से मार्गदर्शन नहीं दिया। हमारा जो पैटर्न था, जो गाइडलाइन थी, वो किसी गलत दिशा में जा रही थी। ये कहने की बजाय कि मुझे क्रोध नहीं करना है, मुझे अपने मन को एक पॉजिटिव मैसेज देना चाहिए था कि मुझे शांत रहना है, मैं शांत रहूँगी, मैं बिल्कुल चुप रहूँगी, मैं धीरे से बात करूँगी, मैं अपने मन में स्नेह को रख कर के व्यवहार करूँगी। आप करके देखिएगा, नेचुरली हमारे अंदर वो चेंज आ जाता है, क्योंकि मन जो सोचता है उसे विजुअलाइज करता है और उसी को एक्ट करता है। तो meditation करते वक्त भी अपने मन को हम पहले आत्मा के बारे में जो कुछ आज तक हमने जाना है, मैं आत्मा हूँ, ज्योतिर्बिंदु स्वरूप हूँ, अजर अमर अविनाशी हूँ, भ्रकुटी में निवास करती हूँ, मैं अपने शरीर की मालिक, कर्मेंद्रियों को चलाने वाली, जो जानते हैं मैं शांत स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, जो भी आत्मा के बारे में हमें मालूम है उससे हमें चिंतन करना है, चित्रण करना है और महसूस करना है। और उसके बाद सेकंड स्टेप, अपने आप को शरीर से अलग करके अपने परमधाम घर के बारे में जो हमने जाना है उसके बारे में चिंतन करना है। हमारे मन के पास वास्तव में ये शक्ति है। आप चाहें तो एक टेस्ट कर सकते हैं अभी हमारे साथ में। थर्टी सेकेंड्स के लिए अपनी आंखों को बंद करके बैठें और अपने मन को अपने किसी प्रिय मित्र के घर ले जाएं।
दरवाजे पे पहुँचे, कॉल बेल दबाएं, आपका मित्र आकर दरवाज़ा खोलता है। बहुत स्नेह से, प्यार से आप मिलते हैं, नमस्ते कहते हैं, अंदर जाते हैं। वो आपको एक बहुत ही अच्छे स्थान पर, कंफर्टेबल स्थान पर बिठाता है और आपका फेवरेट ड्रिंक ऑफ़र करता है। हो सकता है वो चाय है, कॉफ़ी है, जूस है या पानी है। आप उस ड्रिंक को पीते हैं और आप जल्दी में हैं, उससे छुट्टी लेकर के उसके घर से बाहर आते हैं और अभी फिर वापस यहीं आ जाइए, इसी स्थान पर। आंखें खोलिए। आपने ये यात्रा की, अवश्य की होगी, तो आप पास हो गए। मन के पास ये शक्ति है कि हमारा मन कहीं यहाँ बैठ कर के भी जहाँ चाहे हम उसे यात्रा पर ले जा सकते हैं। मन की इसी शक्ति को हम Rajyoga Meditation के अभ्यास में यूज़ करते हैं। वास्तव में मैं जानती हूँ कि मैं आत्मा परमधाम वासी हूँ, शिव बाबा की संतान हूँ, तो यहाँ बैठकर, इस शरीर में बैठकर मुझे सिर्फ मन को गाइड करना है और उस दुनिया में ले जाना है। वहाँ ले जाना बहुत आवश्यक है क्योंकि मुझे शांति, पवित्रता, सुख का अनुभव करना है। मुझे जो चीज़ चाहिए मुझे वहाँ जाकर के लेनी होती। कपड़ा चाहिए तो कपड़े जहाँ मिलते हैं वहाँ जाना पड़ता, वेजिटेबल चाहिए तो वेजिटेबल शॉप पे जाना होता, इलेक्ट्रॉनिक्स चाहिए तो इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप पे जाना होता। अब शांति, पवित्रता, सुख, आनंद, रेस्पेक्ट चाहिए तो ज़रूर उसी दुनिया में जाना पड़ेगा जहाँ ये है। तो अपने मन से हम वहाँ जाते, सिर्फ मन नहीं, मन और बुद्धि दोनों को एकाग्र करके वहाँ की यात्रा करते हैं। इस तरह से हम meditation का अभ्यास करते हैं। इस अभ्यास में शायद आपने अनुभव किया होगा, या जब हम नए-नए पहले-पहले प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं तो थोड़ी सी मुश्किल अनुभव होती है किसी-किसी को। कुछ इसी प्रकार से हमें लगता है कि हम शुरू में तो बहुत अच्छा कंसंट्रेट कर पा रहे हैं, मन एकाग्र होकर के जो सोच रहे हैं वहीं पर है, फिर अचानक ही मन कहीं और दूसरी बातों में चला जाता और फिर थोड़ी देर के बाद याद आता, अरे हम तो meditation कर रहे थे। फिर से हम सोचना शुरू कर देते, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ। दो चार, दो चार मिनट होता, फिर वापस से मन इधर उधर चला जाता है। तो इस, इसको कैसे हम कंट्रोल करें, कैसे हम इसे गाइड करें? क्योंकि Rajyoga Meditation का अर्थ है to control and to guide.
हमें सिर्फ अपने आप को कंट्रोल नहीं करना है, मुझे अपनी एनर्जीज़ को, थॉट्स को नेगेटिव में जाने से या गलत दिशा में जाने से रोकना है और उसके साथ साथ उसे रूल करना है सही दिशा में जाने के लिए। समझो अगर हम फ़ोन पर बात कर रहे हैं, आपका एक लॉन्ग डिस्टेंस कॉल है और बहुत इम्पोर्टेंट किसी व्यक्ति से आप काम की बात कर रहे हैं, आपको लाइन भी क्लियर नहीं है, ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है, और इतने में एक घर में छोटा बच्चा है मासूम, वो अपनी एक बुक, स्टोरी बुक लेकर के आपके पास आता है, कहता है अंकल अंकल ये देखो ये क्या है, ये एलिफेंट है, एलिफेंट तो काला होता है, ये वाइट कैसे बनाया? अगर आप इस सिचुएशन में हो तो आप क्या करेंगे, कैसे उसको रिस्पॉन्ड करेंगे या रिएक्ट करेंगे? कभी-कभी तो हम जब बहुत बिज़ी होते या तो हम रिएक्ट करते, बच्चे को रोकने की कोशिश करते, या कभी अगर हम ठीक स्थिति में हैं तो हम उसे रिस्पॉन्ड भी करते, हाँ हाँ एलिफेंट है, वाइट होता है, ओके मुझे बात करने दो, या इशारे से रोकते या किसी और की सहायता लेते, या हम अपने फ़ोन को छोड़ कर के उस बच्चे से बात करने लग जाते, हाँ बच्चे ये एलिफेंट है, ये ऐसा है, ये स्टोरी बताने लगते हैं। ऐसा करते हैं? कभी नहीं करते। और फिर जो इंटरप्शन आया बीच में हमारी टेलीफोन टॉक में, फिर हम क्या करते हैं, जहाँ रुके थे वहीं से आगे कंटिन्यू करते हैं। नहीं, अक्सर लोग कहते हैं अच्छा तो हम क्या कह रहे थे, हम कहाँ थे, एंड then we continue. या फिर से हम कहते हैं हेलो नमस्ते, कौन बोल रहे हैं, ऐसा तो नहीं कहते ना। इसी तरह से meditation में हम क्या कर रहे हैं, हम परमात्मा से, शिव बाबा से कम्युनिकेशन कर रहे हैं। ये भी तो टेलीफोन कॉल है ना। आप जानते हैं शिव बाबा का फ़ोन नंबर क्या है? हम आपको लास्ट में बताएंगे। तो शिव बाबा से जब हम फ़ोन पे बात कर रहे हैं, it's a very long distance call, और लाइन भी इतनी क्लियर शुरू शुरू में शायद नहीं मिल पाती है। और हम जब बात कर रहे हैं, मैं आत्मा हूँ, शिव बाबा मैं आपकी संतान हूँ, मैं निराकार शक्ति हूँ, और मन रूपी बच्चा कोई पास्ट की बात ले आएगा, कल ऐसा हुआ, ये नहीं होना चाहिए था, या फ्यूचर की बात ले आएगा, मुझे यहाँ जाना है, इससे मिलना है। उस समय अपने मन को हम एक बार पॉज करें, रुको, I am busy, इशारे से उसे आंसर ज़रूर करें, कहें रुको, दस मिनट के बाद आंसर करता हूँ, और अपने उस कम्युनिकेशन को कंटिन्यू रखें। जहाँ रुका है, जहाँ इंटरप्शन आया है, वहीं से आगे बढ़ाएं।
तो हम धीरे धीरे जब अभ्यास करेंगे, जैसे बच्चे को ट्रेनिंग मिल जाती है, हमारे मन को भी ट्रेनिंग मिल जाएगी। हमारे मन को आज तक तो ट्रेनिंग नहीं थी, नई नई चीज़ सीख रहा है, फिर वो हमें डिस्टर्ब नहीं करेगा और ही जब हम meditation कर रहे होंगे तो वो अपना सहयोग हमें देगा। तो हम बात कर रहे थे शिव बाबा के टेलीफोन नंबर की। उनका टेलीफोन नंबर है, ध्यान से लिख लीजिएगा, zero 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 triple zero. वैसे भी जब हम कोई एसटीडी कॉल करते हैं ना, तो एक ज़ीरो लगाते हैं। एक ज़ीरो लगाने से क्या होता, हम अपनी स्टेट से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं और दूसरी स्टेट में कनेक्ट हो जाते हैं। और डबल ज़ीरो लगाते हैं तो हम अपने देश से डिस्कनेक्ट होकर के दूसरे देश में पहुंच जाते हैं। यहाँ हम ट्रिपल ज़ीरो लगा रहे हैं, तो इस भौतिक साकारी दुनिया से डिस्कनेक्ट होकर के आत्माओं की दुनिया में कनेक्ट होते हैं। उसके लिए कौन सा टेलीफोन चाहिए? निकालेंगे अपनी पॉकेट से, वो टेलीफोन काम नहीं आएगा, लेकिन इसके लिए चाहिए मन और बुद्धि का टेलीफोन। और ये जो ट्रिपल ज़ीरो है, इसमें पहला ज़ीरो है मैं एक आत्मा हूँ। मैं आत्मा कैसी हूँ? ज़ीरो के समान। दूसरा ज़ीरो शिव बाबा की संतान। शिव बाबा कैसा? ज्योति बिंदु ज़ीरो के समान। और तीसरा ज़ीरो है फुल स्टॉप। जितनी बातें मन में हैं उन सब बातों को वाइंड अप करके फुल स्टॉप लगाकर प्रेजेंट में मन बुद्धि को लाकर और फिर हम meditation का अभ्यास करें। आइए कुछ क्षणों के लिए इस अभ्यास को करके देखें। सीधे बैठ जाएं। मैं आत्मा ज्योति बिंदु स्वरूप, शांत स्वरूप, मेरा मन सभी बातों से हटकर सिर्फ वर्तमान में है और मेरे सामने मेरे परमात्मा पिता शिव बाबा है। अपने मन को स्थिर रखें, केवल इसी अनुभूति में कि मैं परमधाम में एक ज्योति स्वरूप आत्मा हूँ, शिव बाबा के सन्मुख हूँ। ओम शांति।